जबसे नितीज कुमार जी की सरकार आई है 2005 से लेकर आज 18 साल हो गए 2023 सारे सिक्षा मंत्री बिहार के जदियू कोटे के गए हैं और उसके बाद सिक्षा की क्या हालत है ये किसी को बताने की जरूरत नहीं है ये जग जाहिर है बिहार में सिक्षा विवस्था चरबडाई से क्या वो लोग आतंगवादी थे और वैसा व्यक्ति जो खुद प्रोटेस्ट राजनीती से उपर तक आया है और जो चात्र राजनीती से आया है जब वो सत्ता की लोव में इस तरीके की हरकत करे तो जरूरत ही जरूरन ही ये बिल्कुल ही निंदनी है जो गांधी जी ने और बिटी सरकार और ऐसा तेजस्वी आदव जी की जब पार्टी थी राज़त और जब उन्होंने बिहार पुलीस एक्ट में संसोधन किया था नितीज कुमार जी ने उसमें भी राज़त के मानुनिये विधायकों ने जब प्रोटेस्ट किया था तो उनको मार्सल से हैं ही नहीं विहार की राजनीती में तो यह मुहावरा है कि ऐसा कौन सा सदा नहीं जिसको नितीज जी ने ठगा नहीं 2019 से लेकर 2022 तक जो है 28 साल तो विधान सभा का भासन इसी पे चला है कि जो तेजस्वी आदव जी है वो प्रूफ करने में रहा गए कि देखिए नितीज जी पल्टू राम है और 28 साल तक नितीज जी अपने आपको डिफेंड करते रहे कि वो पल्टू राम नहीं राजनीति गढ़ बंदन हम पाटी नहीं तो रहे हैं सरकार मजबूत है यही सब चलते रहता भई आपके सरकार से बिहार की जनता को क्या ले ना देना आप तो बैठे हुए अपनी मंत्री वाली कोठी पर बैठिए उनको बिहार पुलिस के लाठी का सामना करना पड़ा एक कारेकरता की मौत भी हो गए इस पूरे मामले पर आज हमारे साथ बाचित करने के लिए हैं लोजपार राम बिलास के नेता राहुल सहाए राहुल जी क्या कहेंगे तेरा तारी की वो घटना बिहार में जिस तरीके स बीजेपी कारेकरताओं पर लाठियां बरसाए गए सर फट गया सांसदों को भी नहीं छोड़ा गया एक कारेकरता की तो मौत भी हो गई है दिए सबसे पहले हमारी पाटी लोग जनसक्ती पाटी राम बिलास और हमारे राष्ट्री अध्यक्ष मानिये स्री चिराक बासवान जी और हम सभी लोजपा के जो कारेकरता हैं वो इस जो परकरन की घोर निंदा करते हैं और ये ज़रूरन ही ये लोग तंत्र में काला दिन था जिस तरीके से कारेकरताओं को भाजपा के कारेकरताओं को विधायकों को सांसदों को पीटा गया वो निश्चित रूप से लोग तंत्र पे काला धब्बा था और मानिनिये नितिसकुमार जी जो खुद्र छात्र राजनीती से यहां तक आये हैं और खुद अपने छात्र जीवन में कई प्रोटेस्टों में वो रहे हैं आदर्निये जैप्रकास नरायन जी के संपुन करांती में भी वो थे और वैसा व्यक्ति जो खुद प्रोटेस्ट राजनीती से उपर तक आया है और जो छात्र राजनीती से आया है जब वो सत्ता की लोव में इस तरीके की हरकत करें तो जरूरत जरूरन ही यह बिलकुल ही निंदनिये है जिस तरीके से पीटा गया वो किन मुद्दो को लेकर कारे करता है भाजपा के वहां पे गये थे सिक्षा विवस्था को लेकर गये थे तो क्या इसमें गलत था जब से नितीज कुमार जी की सरकार आई है 2005 से लेकर आज 18 साल हो गए 2023 सारे सिक्षा मंत्री बिहार के जदियू कोटे के गये है और उसके बात सिक्षा की क्या हालत है ये किसी को बताने की जरूरत नहीं है ये जग जाहिर है बिहार में सिक्षा विवस्था चरबडाई हुई है जो विद्यारती है वो अपने घर छोड़ कर किसान अपने जमीनों को गिरवी रखकर आज अपने बच्चों को बाहर के प्रदेशों में पढ़ा रहा है किसलिए पढ़ा रहा है क्योंकि राज सरकार पूरी तरीके से सिक्षा विवस्था पर विफल हुई तो 18 वर्सों से जदियू कोटे के सारे सिक्षा मंतरी गए हैं और सब वो सिक्षा मंतरी हैं जो माननिय मुख्य मंतरी जी के काफी करीब माने जाते हैं औ और उसके बाद अठाड़ा सालों के बाद जब रोजगार देने का मौका आया है उसमें बिहार सरकार नुक्का छिप्पी का खेल खेल रही है और उसके लिए अगर कोई जा रहा है सवाल पूछने के लिए ऐसा तो नहीं है कि विधान सभा में इसकी बात नहीं चली है कई बा रहा है नौकरी मांगने के लिए आप उसकी बात नहीं सुन रहे हैं लोग तांतरिक माध्यम से लोग अपना प्रोटेस्ट दर्ज करा रहे हैं तो आप उन्हें लाठी चला रहे हैं आप गिरफतार कर सकते थे अगर आप कहते हैं कि डाक बंगला चौड़ाहा के आगे वाल कि अभी सिक्षा व्यवस्ता से तरस्थ हैं सब IPS और IS के आला अधिकारी नहीं है जो अपने बच्चों को मसूरी यह दहरादून भेज देंगे जो हमारे कॉंस्टेबल भाई हैं उनके बच्चे कहां पर रहे हैं सरकारी व्यवस्ते कुल में पर रहे हैं उनके बच्चों का भविश्य नहीं बड़ बाद कर रहा है नितिस कुमार जी तो इन मुद्धों को लेकर भाजपा के कारेकरताओं ने जब गोलबंद किया और जिस तरीके से बरबरता से मारा गया है यह पूरी तरीके से गांधी वादी राजनीती पे प्रहार है जो गांधी जी ने जो में अंधे हो चुके हैं और ऐसा तेजस्वी आदव जी की जब पार्टी थी राजप और जब उन्होंने बिहार पुलीस एक्ट में संसोधन किया था नितिस कुमार जी ने उसमें भी राजप के माननीय विधायकों ने जब प्रोटेस्ट किया था तो उनको मार्सल से हैं ही नहीं बिहार की राजनीती में तो ये मुहावरा है कि ऐसा कौन सा सगा नहीं जिसको नितीज जी ने ठगा नहीं तो नितीज जी ने राजप के कारकरताओं पे भी लाठी चलाया भाजपा जिनके साथ ये सरकार गटबंधन चला हैं क्या ये आपका बढ़ताओ जिन्सी की वज़ा से विचलित हो चुके हैं तो यह बहुत ही काला दिन था इसकी जितनी भी घोड निंदा की जाए यह बहुत कम है और जो सहीध हुए है भाजपा के कारेकरता उनके प्रती हमारी पार्टी की समवेदना है दो हजार इकिस के आपने बात चीत की चिराक तेश्वी यादो का उस समय सबसे बड़ा एक वहासन था जिस तरीके से मार्सल करके फिकवाया गया बढ़का जुट्ठा मुखे मंतरी इन्तीश कुमार को कह रहे थे और आज कहते हैं कि बीजेपी जो है बेकार का हल्ला करती है दो हजार उन्नीस से लेकर दो हजार बाइस तक जो है दो अड़ाई साल तो विधान सभा का भासन इसी पे चला है कि जो तेजस्वी आदव जी है वो प्रूफ करने में रह गए कि देखिए नितीश जी पल्टू राम है और अड़ाई साल तक नितीश जी अपने आपको डि तो नहीं है तो बिहार के लोगों की बात हो कहां रही है विधान सभा में फिसले तीन वर्सों से अभी जो विधान सभा चल रहा है उसमें कौन सा मुद्दा उछलता है क्या उसमें युवाओं के भविष एका मुद्दा उछलता है राजिनीति गठहबंधन हम पाठी नही की बातें भी किया कि जिसके लिए विधान सभा चल रहा है तो ये तो माननिये उपमुक मंत्री जी सिर्टे जस्वी आदब जी को बताना है कि इतनी जल्दी कैसे उनका हिर्दे परिवर्तित हो गिया इतनी जल्दी कौन सी राजनीतिक मतलब विचार धारा दोनों में मतलब आ रहे हैं जो मतलब की करप्शन है बिहार में वो बताने की जुड़त है नहीं आज सरकार की सरकारी दफ्तर में कौन सा मतलब काम है जो बिना आपको रिस्वत दिये हुए नहीं होगा हाँ ये कहिए कि मानिये मुकि मंत्री जी ने भरस्टाचार को एक सुयोजिक धंग से और जवाब देंगे कि डेर दो साल पहले जिस मुक मंत्री जी को वो कोसा करते थे आज वो क्यों इनके साथ इतनी तरीके से मधुरता से सरकार चलाने के लिए विवश है चलिए तो तजश्य यादों से कहीं न कहीं ये सवाल अब लोजपा भी पूछना शुरू कर दी है फिला पुरू कर दो